नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Jobs Today में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं UP SI यानी कि सब इंस्पेक्टर की जो 3 दिसंबर 2021 को यहाँ पे लास्ट हुई है एग्ज़ाम, उसको लेकर। सबसे पहले मैं बता दूँ 2 दिसंबर 2021 तक इसकी एग्ज़ाम चली है। 3 दिसंबर को उन कैंडिडेटों का एग्ज़ाम हुआ है जिनका एडमिट कार्ड नहीं निकल पाया था किसी भी वजह से, उनका 3 दिसंबर को जो है यहाँ पे वह लिया गया, ठीक है। और 4 दिसंबर से जो है एएसआई का एग्ज़ाम चल रहा है, तो उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। सबसे पहले UP Sub-Inspector की बात करेंगे कि इसकी जो है एक्सेप्ट जो एक्सपेक्टेड Cut-Off जो होगी वह क्या आपके होने वाले हैं, ठीक है। और इसकी जो है आंसर की के रिगार्डिंग भी एक नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है, जिसके बारे में भी थोड़ी सी आपको इन्फॉर्मेशन यहाँ पे हम देंगे। देखिए यहाँ पे हम दो, दो चीज़ों पे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जो आपकी एक्सपेक्टेड Cut-Off जो 2021 की होने वाली है वह क्या होने वाली है मेल और फीमेल category wise, जिसमें category general, OBC, SC, ST और एक्स सर्विसमैन को यहाँ पे हम ऐड करेंगे। और साथ में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि प्रीवियस ईयर जो है क्या Cut-Off गई थी, जो प्रीवियस ईयर वैकेंसी आई थी 2015-16 में, उसकी यहाँ पे Cut-Off क्या गई थी। तो ओवरऑल हम वो देखेंगे कि जनरल, OBC, SC, ST की Cut-Off क्या होने वाली थी उस समय और फीमेल की क्या गई थी। तो इसी के ऊपर हम बात करेंगे आज इस वीडियो में। बस आप लोग से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, जितना हो सके इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कीजिए ताकि उनको भी यहाँ पे पता चल सके। और जो कैंडिडेट अदर स्टेट वाले हैं वो तो बिल्कुल ही देखिएगा इस वीडियो को, क्योंकि आपके लिए बहुत ही अच्छी जानकारी देखने को मिलेगी। बढ़ते हैं और देते हैं तमाम जानकारी। तो अब दोस्तों देख सकते हैं UP police SI previous year cut off marks two thousand twenty, two thousand fifteen और सिक्सटीन की यहाँ पे आप लोग को दिख रही है। अब यहाँ पे आप स्क्रॉल करोगे तो नीचे आपको देखने को मिलेगी कैटेगरी और मार्क्स की। तो जिनमें से जनरल की आप देख सकते हो, ओबीसी की देख सकते हो, एससी की है, एसटी की है, एक्स सर्विसमैन और फीमेल कैंडिडेट का। तो ये जो सभी जो आपका कैटेगरी दिया गया उस पर आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। और आप लोग थोड़ा सा ये भी ध्यान रखिए कि ओवरऑल ये Cut-Off जो है कितनी गई थी प्रीवियस ईयर की 2015 और 16 में, और अभी करंट ईयर चल रही है 2021 की जो एग्ज़ाम ख़त्म हुई है 2 दिसंबर को, उसके लिए, ठीक है। तो यहाँ पे ये देखिए जनरल की जो है वह 332.91 जो है यहाँ पे मार्क्स गई है। आप टोटल सोचो कि 160 यहाँ पे जो क्वेश्चन थे, और आप लोगों को पता होगा 400 नंबर के यहाँ पे एग्ज़ाम आपके हुए हैं, ठीक है। तो ये और ऑल ओवर में 400 नंबर में एग्ज़ाम में हम बता रहे हैं आपको कि 400 नंबर का जो एग्ज़ाम हुआ उसमें आपका जो है 332 जो है वह मार्क्स गया था जनरल का। ओबीसी का इसी से जो है वह देख सकते हैं कि 321 नंबर जो है उनका गया था, एससी का 283, एसटी का जो है एक सौ दो सौ पैंतीस, और यहाँ पे देख सकते हैं एक्स सर्विस मैन का जो है यहाँ पे 271 और फीमेल कैंडिडेट का 239। कितने में गया था? 400 में गया था, ठीक है। तो हम ओवरऑल जो फोकस करते हैं वो जनरल, ओबीसी, SC, ST और फीमेल कैंडिडेट पे फोकस करते हैं।
160 क्वेश्चन में जिसमें आपकी 400 नंबर के एग्ज़ाम हुए हैं, उनमें अगर 332 नंबर आती है तो ये अपने आप में ही एक बड़ी बात है, ठीक है। तो ये जो है वह 2015 और 16 का जो है ये कट ऑफ था, मैंने प्रीवियस ईयर कट ऑफ बताया। अब देखिए क्या होता है कि बहुत सारे कैंडिडेट ऐसा बोल रहे हैं जिन्होंने 110, 112 या 115 क्वेश्चन अगर सही सही बनाया है तो उनका सिलेक्शन हो जाएगा। माफ़ कीजिएगा दोस्तों, मैं यहाँ पे आप लोग को रोकना चाहूँगा। अगर आप भी ये सोच रहे हैं तो ये आपकी सोच बहुत ही ज़्यादा गलत है। आप लोग को ये जो है रिजल्ट में नहीं आने देगा, क्योंकि आप लोगों को पता होगा UPSI में एक ही एग्ज़ाम होती है, रिटन एक ही है और उसके बाद सारे जो है आपका फिजिकल आ जाते हैं। तो इस एस्पेक्ट में अगर देखा जाए तो आप लोगों का कट ऑफ ज़्यादा हाई जाएगी, लो नहीं जाएगी। क्योंकि ऐसा होता है जो अगर दो आपके एग्ज़ाम हो या दो से ज़्यादा एग्ज़ाम होते हैं तो क्या होता है, जो लो कट ऑफ पे ही कैंडिडेट को बुलाया जाता है ताकि आगे भी छाँट छाँटा जाए इस प्रक्रिया में। लेकिन इसमें इतना ज़्यादा आपका हाई कट ऑफ ही होगा क्योंकि आपका जो एक ही प्रोसेस बचेगा जो कि फिजिकल में आप लोग को यहाँ पे छाँटा जा सकता है। तो इस एस्पेक्ट में अगर देखा जाए तो मैं आप लोग को थोड़ी सी जो 2021 की एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो बता दूं कि इस बार की जो कट ऑफ जाएगी वह जनरल कैंडिडेट में जो मेल कैंडिडेट है उनका 330 प्लस अगर मार्क्स आता है, नॉर्मलाइज करके हो या जो भी करके हो, अगर 330 नंबर से ज़्यादा है या 330 नंबर तक अगर जनरल कैंडिडेट में मेल कैंडिडेट का आता है, उनका सिलेक्शन पक्का है। सिलेक्शन पक्का नहीं मतलब आगे की जो है प्रक्रिया के लिए आपकी दी जाएगी। नेक्स्ट जो है आपका
फीमेल कैंडिडेट का कट ऑफ है वो आपकी 290 प्लस जाएगी। अगर आप पिछले साल यानी पिछले जो बैक ईयर हैं 2015-16 से अगर कंपेरिजन करें तो आपको कट ऑफ यहाँ पे कुछ इंक्रीज नज़र आएगी, क्योंकि जो है वह कट ऑफ जो है वह आगे तो आपका जाएगा ही, लेकिन क्या है इस बार जो है भीड़ भी ज़्यादा है तो उसके हिसाब से भी आपकी कट ऑफ हाई होगी, ठीक है। उसी तरह से अगर OBC की बात कर ले जो कि अदर बैकवर्ड क्लास आते हैं, उनमें आपकी जो है 290 प्लस अगर आ, मेल कैंडिडेट का है तो उनकी यहाँ पे रिजल्ट होने की संभावना ज़्यादा है। फीमेल में 270 जो आपका OBC है उनमें देखा जा रहा है। SC की बात करें तो 260 प्लस होना चाहिए SC मेल कैंडिडेट का, और फीमेल का यहाँ पे जो है वह 240 देखने को मिलेगा। ST में 230 होना चाहिए और ST के जो फीमेल कैंडिडेट हैं उनमें 210, और एक्स सर्विसमैन की अगर बात कर ले तो इसमें जो है आपके 310 जो है देखने को मिल सकती है, और जिसमें एक्स सर्विसमैन फीमेल में 280 के अप्रॉक्स आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी ही, ठीक है। आ, अगर आप ही लोग में से कुछ ऐसे कैंडिडेट हैं जिनकी अगर बातों पे हम ध्यान दें, जिन्होंने कहा था कि एक सौ अगर दस या आप ऐसा समझ ले 115 अगर क्वेश्चन जिन्होंने सही सही बनाया है तो अगर इनको डबल कीजिए तो आपको आता है 200 करीब जो है वह 20 नंबर, और इधर देखते हैं 230 नंबर। ये तो केवल और केवल आपकी जो है एसटी कैंडिडेट का ही आता है, ठीक है, जो मेल और फीमेल है। तो इनमें आप लोग सोचिए किस तरह से आप लोग की रिजल्ट हो सकती है, ठीक है। आ, मैंने इसमें इंक्लूड नहीं किया है जो EWS वाले कैंडिडेट हैं उनका, क्योंकि इनके बारे में जो अभी कुछ खास जो पता चली नहीं है। लेकिन इनका भी कट ऑफ जो है वह OBC और जनरल कैंडिडेट इनके जो है बीच की ही होनी चाहिए और होगी भी, इतना आप सभी को पता है। जनरल से ज़्यादा EWS की कट ऑफ जाती नहीं है और OBC से जो है कम EWS की कट ऑफ रहती नहीं है। तो इसी के अप्रॉक्स अगर देखा जाए तो आपका जो है वही हो सकता है तो 310 के अप्रॉक्स में EWS वाले कैंडिडेट का जो है वह कट ऑफ हो सकती है। ये जो है मैंने अनुमान लगाया है, जिस तरह से मैंने कई सारे वीडियो देखे हैं, कई सारे कैंडिडेट से बात हुई है, बहुत सारे कैंडिडेट्स हमें जो है वह सजेस्ट भी किए हैं, उसके आधार पे मैं बता रहा हूँ। अब बात करते हैं रिजल्ट को लेकर। रिजल्ट जो है आप लोग का वह आएगा, उससे पहले इसकी आंसर की दी जाएगी। आंसर की जो है हो सकती है आप लोग की एक से डेढ़ जो है सप्ताह में, वीक में आप लोग को जो है वह वेबसाइट पे देखने को मिल जाएगी, क्योंकि इसकी जो है वह ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी आ चुका है, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। दोस्तों मैंने आपको वही सारे जो है फैक्ट बताए हैं जो मेरे हिसाब से पूरी की पूरी जो है हंड्रेड परसेंट सही है। अगर आपको ये वीडियो सही लगती है, थोड़ी भी अगर हेल्पफुल लगती है, तो अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करिए ताकि उनको भी ये सभी चीज़ें जो है पता चल सके। अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, मिलते फिर अगली वीडियो में।